इसमें फानी का percentage already है. एकदम softly है, ऐसे bend हो रहा है. ये तो तूल भी गया, ये लेखे ऐसे हो गया, इस तरीक्ये से हो रहा है. आज हम इसका तेल एक्स्राट करने वाले हैं मार्केट में कई प्रकार के अलग अलग तेल दिलते हैं लेकिन आज हम पूरी तरीके से शुद्ध जिसमें किसी भी प्रकार का केबिकल अड़ नहीं होता हमने 25 किलो कोकोनेट लिया है और हम इसे वन बाइवर इसी वरीके से डाले के तो हर को कोकोनेट की अपनी प्वालिटी और मिठास होती है तो राजपूरी कोकोनेट यह मीठा होता है इसके तेल और एक्स्राट होता है इसने अलग ही प्रकार का एरोमा और गुष्भू होती है यह कितना केजी होगा जोगी कोपोलट पचीज किलो पचीज किलो कोपोलट एक बार में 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 है कि इतना समय लग जाएगा इसमें और इनकीज दो घुटे लगने बाले है और रस आप देखिए अगर, इस विडियो के पॉलज़ आजए कि तो कोपोनेट तार रेंगे ही जिस्थे हूं टूराइगा तो कोपोनेट निकलता आपको तेन नितलत तेन पिक टी दानागे लु जो रोसी जी वैसे जो बाहर पोकोनट ओयल होता है यह तो एडिबल ओयल भी होता है इसको मॉलिस के लिए भी यूज करते हैं इसने और इसने क्या है पोल प्रेस ओयल में क्या हो रहता है जो माफिट में मिलता है वहां पे आपको स्पेसिफाय बताया करता है कि है है रोल परपस के लिए या मसाज परपस के लिए लेकिन जो टेट निकालते हैं वो आप और मजडी परपस के लिए उसको सकते हैं मतलब कारण जो भी हो ते लेकी है त्यूंकि वह शुद्ध है आप इस झाल सकते हैं अब अपने च्मरे पे सकी पे बड़ी मसाज कर सकते हैं एजjestर है आप औरल हेल्फ के लिए आच्छा होता है एक्छा होता है जैसे गाडी की जापले जाँढकि जयसे हम गाडी की cycling करते हैं हम क्यों करते हैं किक हमारे Q GG parts शी तरीके से हमें तो अब बॉडिकी भी ऑइलीं की जरुरत होती है, मतलब शरीर में तेल की जरूरत है, दोक्तर कहती है कि तेल कम खाना चाहिए, लेकिन अच्छा तेल खाना जरुती है, जो मार्केट में आपको मिलता है वो तेल पूल अच्छा नहीं होता, मैंने कही वीडियो में चर्चती ह जो मार्केट में तेल मिलता है, तो क्वालिटी की तो बात चोड़ें उसमें वो आपको तेल ही नहीं देते हैं, वो आपको सिर्फ और सिर्फ कैमिकल देते हैं, तो कि गौवर्मेंट ने कहा है कि 30% आप मिल्स करिये, तो आप और मेरे जैसे लोग तक नहीं बहुँ सकते, तो ही ओयल मैंज़ाक्शर क्कinhoम्पनी जो में वो नहीं दो टतता है, ओप क्तिने परसेंटेज मिलावट कर रहे है, अबेसे बहुँ आपको आपको ऊचल आपके करीधन जायगा तो इसका रियक्शन तो वो अलग अलग प्रकार के अलग अलग तरीकी सा शरीर में होगा जो परसंटेज होता है वो जयादा होता है तो को डालते ही इसमें ओल निकल ले लाता है हम इसमें जो हम वाटर आयट होगा बहुत नॉमिनल सा थोड़ा सा आयट होगा से थोड़ा सा नैचरल फिल्टर करने के लिए तो बाहर का जो क्लाइमें अल्रेडी बारिश का है तो जो फोकोनेट आया रहे मारके से उमाद यह देखे मैं हाथ से तोड़कार आपको लिखाऊंग इस वेरी सॉफ नॉमिन जब यह देखे एक हांस ने तोड़ा को इसना मूड गया कर मैं दोनों आसे इसको करूँ तो इ अब देखे इसमें काफी सारा तेल बन चुका है अब यह तेल हम निकालेंगे निकालेंगे उसके बाद इसमें डालते रहेंगे तो और निकलते रहेगा एक समय आएगा कि जो वेस्टे पूरी तरीके से ड्राय हो जाता है आप देखें कितना एकदम क्लियर सा तेल है मशीन में आउन भी करूँ को और आप देखने को मिलेगा आप पूरा शुद्ध नारियेगा तेल आएगा प्राय कि अपूरा वाटल वाटल है? यह एक लिटर की बाटल है झाल झाल